इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Fingomod Capsule दवाओं के इम्यूनोमोड्यूलेटर समूह के अंतर्गत आता है। इसका इस्तेमाल मल्टीपल स्क्लेरोसिस के इलाज में किया जाता है। Fingomod Capsule को भोजन के साथ या भोजन के बिना लिया जा सकता है। इस दवा की खुराक और अनुपान की अवधि के लिए अपने डॉक्टर से सलाह लें। अधिकतम लाभ पाने के लिए इस दवा को हर दिन एक ही समय पर लिया जाना चाहिए। डॉक्टर द्वारा निर्धारित अवधि तक इस दवा का सेवन जारी रखें। अगर आप इलाज को जल्दी रोकते हैं तो आपके लक्षण वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिति और भी खराब हो सकती है। इस दवा के सामान्य साइड इफ़ेक्ट में फ्लू, डायरिया यानी कि दस्त, पीठ दर्द और खांसी शामिल हैं। ये आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। डॉट आपको नियमित रूप से ब्लड टेस्ट कराने का सुझाव दिया जाता है क्योंकि दवा के कारण सफ़ेद रक्त कोशिकाएं कम हो सकती हैं। इस दवा को लेने से पहले अगर आपको हार्ट अटैक हुआ है या अगर आपके लिए लिवर में कोई गंभीर समस्या है तो अपने डॉक्टर को बताएं। आपको अपनी हेल्थकेयर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। इलाज के दौरान ब्लड टेस्ट की मदद से आपका डॉक्टर नियमित रूप से आपके लिवर की कार्यक्षमता की निगरानी करेगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।